शाहजहां ने अपनी बेगम की याद में आगरा में ताजमहल बनवाया था, तो वहीं बुलंदशहर में भी जो इस वक्त के यहाँ के शाहजहां कहे जाते थे फैजुल हसन कादरी साहब, उन्होंने भी अपनी बेगम की याद में एक ताजमहल यहाँ बनवाया।
टाइम पे जब उनकी डेथ हो गई उनकी बीवी की, तो ये जो थी 2011 24 दिसंबर को हुई थी।
कब हुई थी? जी।
तो तभी उन्होंने ठान ली थी, क्योंकि उससे पहले जिक्र करते थे कि हमारे तो कोई है नहीं, क्या करा जाएगा।
जी।
बोले बेगम मैं ऐसा चीज़ बना के जाऊंगा आपकी याद में क्या दुनिया याद रखेगी इस बात के लिए। बोले अच्छा। तो उस टाइम पे इनके पास जो था कुछ इन्होंने जेवर बेचा, थोड़ी सी ज़मीन बेची और 8-10 लाख रुपया स्टार्ट करके उन्होंने जो था ये स्टार्ट करवाया था अपने हिसाब से। अब वो धीरे धीरे काम चल रहा था, उसमें जैसे जैसे पैसा होता था कई लोगों ने मदद करने की सोची, विदेश से भी, फ्रांस से हम और उससे जो थे जर्मन से लोग आए थे और उन्होंने भी अंग्रेज़ों ने बतेरा चाहा कि हमसे कुछ ले लो, हम ने बोले नहीं भी नहीं।
अभी प्लान उनका फ़िलहाल का ये था कि मैं अभी इसमें कुछ पत्थर का काम करा दिया जाए, तो माल मसाला भी अभी मंगा के रेडी था, पत्थर लेने जाने वाले थे दो चार दिन के अंदर, लेकिन ये हादसा हो गया तो वो रह गया।
जी। जी। बात की थी।
जी, चार बीघे ज़मीन ये दान में दी थी।
जी।
बी चंद्रकला डीएम थी उस ज़माने में, तो उसमें थोड़ी सी ये शराइत करना भूल गए थे उन्होंने।
जी।
हालांकि तहसीलदार से कहा था कि मेरी कुछ शराइत है, तो उन्होंने उस वक्त ये कह दिया कि ये सब बैनामे के बाद हो जाएंगी।
जी। जी।
जो आज तक उन्होंने काफ़ी दरख्वास्तें भी दी हैं और डीएम को भी दी है और वहाँ अखिलेश को भी दी है, खुद गए भी थे उसके बाद, मगर कहीं वो हद तक कामयाब नहीं हुए।
हम्म। क्या चाहते थे वो?
वो सिर्फ अपनी बेगम, बेगम का नाम बढ़वाना चाहते थे इसके साथ।
ये चाहते थे कि एक विद्यालय भी अपनी बेगम की याद में, अ, यहाँ इसका जो नाम है उनकी बेगम के नाम पे हो जाए, लेकिन वो अभी ऐसा हो नहीं पाया। तो वहीं ताजमहल पे भी अभी पत्थर लगना बाकी है और शाहजहां अब अपनी बेगम के पास चले गए हैं। लेकिन लोग यहाँ अब कोशिश कर रहे हैं, उनके जो, अ, परिवार से जो जुड़े हुए लोग हैं वो अपने प्रयास से वो चाहते हैं कि ये जो उन्होंने एक यहाँ मुहिम छेड़ी थी, इस ताजमहल को ये सब लोग मिलके बना के ही दम लेंगे। श्रीपाल तेवतिया, ईटीवी, बुलंदशहर।